अभी सुभा 5.30 है हम लोग निकल रहे हैं जहार खंड किया और आज का हमरा रोड ट्रीब है शेले गुडी से जहार खंड तर तो अभी सम तयार हो गया है अभी हम निकाल ले वाले है तो चलो दस्तर में मिलते हैं फिर कि अभी है अभी है अच्छा पूल कर दिये हैं अच्छा पूल कर दिये हैं अच्छा तो अभी तक तो रास्ता अच्छा नहीं तो अभी ठीक है रास्ता स्पूल हो गया तो अभी चलने में ठीक टाक लग रहा है मजा रहा है बहुत तो बहुत कि अपना स्पूल रस्ता है अच्छा रश्ड़ याव रस्ता है अजफ हुआं हुआ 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 तो हुआ है झाल डास तुसे जाएं बें अभी टोल आ गया है विदान्नागर टोल प्राजा कितना भाया पच्पान तभी टोल है विदान्नागर में 55 रूपीज यह हमारा फास्ट टोल है कितना टोल पड़ता है रास्टे रास्ते में थैंक्यू तो दोस्तों अभी हम आगे हैं इसलामपूर बे अभी 7-10 बच चुका है अभी यह पर हम थोड़ा चाए पी लीते हैं उसके बाद आगे काचाणनी शुरू करते हैं हमने चाए पी लिये हैं रोटी अभी हम आगे का जात्रा सुरू करें के यह है इसलामपूर बहुत थांड है बहुत ही थांड है रस्ते में बहुत ही गोरा है फोग है तो धीरे धीरे चलना परसा है इसलामपूर बास्टेंड अभी 750 हो गया हम इसलामपूर से निकल रहे हैं तो अभी हम जा रहा है राची लेकिन आज जाची नहीं जाएंगे क्योंकि शिलिगूरी से राची का डिस्टेंस जो है लगबख 700 किलो मिटर के असपास होगा और हम पहले यहां से गिरिडी तक जाएंगे शिलिगूरी से गिरिडी का जो डिस्टेंस है वो 450 किलो मिटर के असपास है तो जाने में लगबद चार साड़े चार बाजी जाएगा साम को ही रुखेंगे इसके बाद काल सुबह गिरीडी थोड़ा गुमेंगे इसके बाद दोपार को राची निकल जाएगे चलो आगे देखो अभी हम किसान गंज क्रोस कर रहे है अभी टाइमवाए 8.25 चलो बहुत कोहरा है बहुत कोहरा है बहुत ही कोहरा बहुत कोहरा है फिर से आजाए है और एक टोल गेक पर यह हमारा सेगेंड टोल प्लाजा है रस्ते में कितना है? 75 75 75 75 55 bacon आवि हम सिदा जा रहे है पुरणिया के और वाय तरफ जो रस्ते है फ्राइबर के नीचे से जा रहे है वाय तरफ जा रहे है पो пад डराफो aspire जा पूर्णिया पाइपास रोड पकर करके जा रहे है अभी हम पूर्णिया पाइपास रोड पकर करके जा रहे है लेना है इस जगह से कि शानी एेमल değişवाल in आहलो कि ये तहर सनी का रहे है कासते कम वह चिलो भाल कर लो ढुफवात क हिले आहो वाल कर थे घरन यकिली शिए बुफवाय वाल स्नाणिकरने बाइप से फुवित तो अभी थोड़ा आया है यह जास्ते पर एक धाबा पर सागर धाबा इपर थोड़ा फिर चाय पीते हैं इसके बार आगे चलते हैं आदी यह वागल पुछ ज्यादा दूर नहीं है यह पर देखो कितना अच्छा सुरसु का खेध है बहुत गंदर हो दिया गारी है कितना में है साट रुपिया साट रुपिया है चेंच साट रुपिया है यह लिए चौथा टोल यह बागल पूर का ब्रीच गंगा मया के अपर जाई सी गंगा मया गंगा मया की जाई पुपिया गुपिया है झाल झाल कुछ तो लोग कहेंगे हिइअ में लुग 2 को temple के लोग बोलते जूंते लोग राची जाराहे है फगला हो गया है रही titles राची में बहुत कुछ है देखने के आप, बहुत कुछ है, बहुत ही अच्छा जगा है, जारखंड का जो राची है, गिरिडी है, बहुत ही खुबसरत, जो नेचर लवर्स है, उन लोगों के लिए तो ये पेराडाइस है, सच मुच, हम दिखाएंगे आपको भी, कितना कुछ दिख, दिक विए इसमारणारा है, उन बहुत मुच, हम खाने हृँ आपको आपको निए, बहुत है, इसमाराणा, जीए आपको राची में, आने हमेदा का जाटे है, एलकडाद। जोल बाजा किया बीज रूपया बीज रूपया रिलिये यह जो आचे वाला किया कि दूनों तरह गाउ बहुत सुन्दर गाउ स्वर्सु का खेट बहुत सुन्दर सा गाउ है यह अच्छा लग रहा है कि याने में इसा सुन्दर कि दूने आखेडर प्रूमा आखेडर के इसा सुन्दर के अवे बहुत से इसा सुन्दरा करी बनाओ कि दूआ में एकामर बात्या कि दूएंग कि दूएंग झाल झाल कितना डाइन दरोप देखो कितना संदर विडिया ली इसरसो का खेट पीला बिलकुल पीला हो गया जा चैना गाम लिदव्यॅ установ कितना साइस जीश एक चालता डाल्तकरक्थल बांषन हो जातकाइस उ से खुषक्षता अबिंधक कोई प्रॉप्लेम नहीं है कोई भी प्रब्लेम नहीं है कितने बादें हम फूल रहा है सब कुछ दिखते मुन रिम् 06.15 मेर अभी इसे गूली में मैंने सोच भी नहीं था हम लोग को जाना बड़ेका हे जोस एक हम लोग को मदद कर रही है में दस्ते में हुग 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 है करते नादरादादाण लग्तादादा लग्तना कुप में जीज़ लग्तना अचाँ लग्तना ए्विक्तना एवप्तना ठीज़ है बहुत अच्छा लगा अभी दो बजा है देवगहर नहीं पहुचा अभी थोड़ी दिर में देवगहर पहुच जाएंगे इसके बाद आगे गिरेडी तक ठीक है कि दुनों तरफ का नजारा कितना अच्छा है कितना अच्छा जाज पूछो मां पहले हम लोग रास्ते भटक गए थे अभी ठीक है यह रास्ता देखकर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और बुल गया है क्या परेशनी हुआ है हम लोगों का अभी तो ठीक है हो दो भाई है आपको भी साथ वीडियो बहुत अच्छा लग रहा है अच्छा लगे तो प्लीज एक लाइक करना मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना प्लीज इससे आगे बहुत सारा वीडियो आएगा अभी तो यह रोट्टिव है किरीडी तक कल किरीडी कुमेंगे वी वीडिय वीडियो नेक्स्ट आएगा उसके बाद राची राची का व्लॉक भी आएगा तो इस सारे वीडियो देखने के लिए अब सब्सक्राइब करना विद बेल बटन प्लीज देखते रहिए मेरे साथ दियोगार 36 किलो मेटर यहां से कर दोड़ियो झाल झाल जाने का रस्ता देखो कितना खुबसूरत है कितना छोटा है रस्ता नेरू है लेकिन अच्छा है चाहिए लो फ्रेंग्स यहां से गिरिडी है 68 किलो मेटर लेप्टार्ण यहां से गिरिडी का डिस्टेंस अभी 34 किलो मेटर से बाकी है फिर only 34 किलो मेटर अभी टाइम हुआ है 425 कितना टाम लाएगा हापे नावार लगेगा जाता से जाता है रस्ता देखो कितना अच्छा कितना स्पूद रस्ता है अभी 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 वह अभी अभी झाल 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 इट से एक तोलगेट आ गिया है हम गिरीडी इंटर कर रहे हैं अभी यहां से 10 किलो मेटर आगे है गिरीडी अब ही है फोर फिप्टी है तो हम लोग पाज बैजे तक पहुच जाता है अब है अब है अब है अब है तो हम अभी होटेल आशोका इंटरनेशनल के सामने खड़े हैं हम यहां पहुच चुके है फाइब थार्टी में चेक इन कर लिया है तो रहा बाहर आके शूट दिखा रहा है आपको बहुत अच्छा होटेल है रूम भी आपको दिखाएंगे अभी चलिए रूम देखते हैं मैं आपको अपरा रूम दिखाते हैं चलिए देखते हैं होटेल का रूम कैसा है मैं तो देखी लिया आउटसाइट विसेप्सम भी देख लिया अभी रूम देखते हैं ओके इह है हमारा रूम नंबर 207 चलिए देखते हैं अंदर में वाव इस नाइस रूम कि वाश्रोव तो उमीद है आपको गिर्डी वाला रोटीव अच्छे लगा होगा तो प्लेज वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए विद बेल बाटन आगे क्यों वीडियो है उसका नटिफिकेशन सबसे पहले मिलने के जिए तो आज आज का व्लाग एक हतम करते हैं मिलते हैं